संजय, अगर आप राउंड अप करें, जो मेरा दूसरा सवाल है कि चुनाव कहां अटका, कहां भटका और किसको झटका, अब क्या इन तीन सवालों के जवाब देने की स्थिति बनती दिखाई दे रही है? कुछ एक खाका खिंच रहा है।
कहाँ अटका? अटका तो इसी के लिए है क्योंकि सात चरणों का चुनाव है और अभी दो चरणों के वोट पड़े हैं, कल तीसरे चरण में मतदान होगा। तो अटका संदीप तब तक रहेगा जब तक चुनाव के नतीजे चार जून को नहीं आ जाते।
हम्म।
सवाल है दूसरा आपका, कहाँ भटका? मुझे लगता है पहले दौर के मतदान के बाद जब वोट का प्रतिशत बहुत नीचे गिरा, हालांकि बाद में election commission के आंकड़े आए जिसको उन्होंने अपडेट किए, लेकिन आपको याद होगा संदीप, जब पहले दौर के बाद मतदान प्रतिशत आया तो लगभग ये हुआ कि 6-7 प्रतिशत मतदान गिर गया।
हम्म। जी।
तो उस वक्त मुझे लगा कि चुनाव थोड़ा सा भटका। भटका मतलब बीजेपी को, विपक्षी पार्टियों को शायद थोड़ा सा बीजेपी ज़्यादा प्रिटर्ब्ड हुई, थोड़ी सी घबराई या असमंजस्य की स्थिति में आई कि भाई इतना टर्नआउट गिरा क्यों।
हम्म।
और इसी के लिए आप जब अगर कैंपेन के नज़रिए से मैं देखता हूं कि कैंपेन में कैसे टोन बदलने लगा, कैसे ऐसे मुद्दे आने लगे जो एक तरह से मतलब धर्म के नाम पर गोलबंदी करना, तो उस वक्त मुझे लगा फर्स्ट राउंड के बाद ही चुनाव थोड़ा भटक सा गया, या यूं कहूं कि चुनावी कैंपेन थोड़ा सा भटक गया। और चुनावी कैंपेन भटका है, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं जमीन पर कुछ चुनाव भी भटक रहा है। तो मुझे तो ऐसा ही लगता है कि ये दो चीजें हुई। और तीसरा आपका कुछ एक और शब्द था, मैं भूल गया, अटका, भटका और झटका।
और किसको झटका?
झटका किसको लग रहा है, किसको झटका लग रहा है, मुझे लगता है संदीप इसके लिए भी थोड़ा सा तो इंतजार करना पड़ेगा चार जून का। अभी तो सिर्फ अटकलें लगाई जा सकती हैं, लेकिन आ, कुछ गंभीरता से कहा नहीं जा सकता कि किसको झटका लग रहा है।
नहीं, पर ये रोज पर रोज कोई ना कोई एक नया मुद्दा आ रहा है। हाँ, भ्रष्टाचार से कहानी शुरू हुई, अब वापस भ्रष्टाचार का मुद्दा, भाई तीस करोड़ रुपए बरामदगी कोई छोटी रकम नहीं होती है। उसमें भाई सोना ले लेंगे, चांदी ले लेंगे, मंगलसूत्र ले लेंगे। उसमें कांग्रेस का ये कहना कि भाई धन्यवाद आपने हमारा मैनिफेस्टो घर घर तक पहुंचा दिया, प्रज्वल रेवन्ना भी उसमें आ जाते हैं, फिर हिंदू मुसलमान, फिर शहंशाह शहजादा और पाकिस्तान की एंट्री होती है। 2014 और 2019 के चुनाव में कंसिस्टेंसी थी कि बहुत हुई महंगाई की मार, बहुत हुई पेट्रोल डीजल की मार, या भ्रष्टाचार घोटालों की बात थी 2014 में। 2019 में राष्ट्रवाद का पुट था, लाभार्थी एक जाति बनी थी। वैसी गूंज नहीं सुनाई दे रही है। इसके राजनीतिक मायने क्या होते हैं और इसके चुनावी मायने क्या हैं संजय?
दो चीज, आपने 14 और 19 से इस चुनाव की तुलना की। निश्चित रूप से मैं कहता हूं 14 का चुनाव तो काफी आसान हो गया था बीजेपी के लिए, क्योंकि जिस तरह से देश में माहौल बना हुआ था, भ्रष्टाचार था, एंटी करप्शन मूवमेंट चल रहा था। यह जरूर है कि चुनाव के नतीजों के पहले लगता नहीं था कि इतना आसान होगा जितनी जबरदस्त जीत बीजेपी ने हासिल की। 19 का चुनाव बीजेपी के लिए और आसान हो गया क्योंकि नेशनलिज्म के मुद्दे पर, और आप ठीक कह रहे हैं, मैं सहमत हूं इस बात से कि पूरे देश में एक नेशनलिज्म, एक राष्ट्रवाद का पुट था और उसके सहारे बीजेपी ने जबरदस्त जीत हासिल की। 2024 का चुनाव इस मायने में थोड़ा फंसा हुआ दिखता है और यह नहीं लग पता चलता है, बीजेपी इस बात से आश्वस्त नहीं है कि कौन सा एक मुद्दा है जिसके सहारे वो चुनाव जीत ले या निश्चित हो जाए कि चुनाव जीत लेंगे।
हम्म
अगर क्रिकेट की भाषा में कहूं, लेकिन ना मुझे लगता है बहुत ज्यादा हम रीड करने लगते हैं कि अच्छा करप्शन से शुरू हुआ, फिर वो धर्म पर आ गया, फिर वो अच्छे ऐसे हो गया, फिर करप्शन आ गया, तो बीजेपी बहुत घबराई हुई है, बहुत विचलित है।
हाँ,
मैं ऐसा नहीं मानता हूं कि विचलित है, घबराई हुई है, लेकिन हाँ ये जरूर है कि अपनी स्ट्रैटेजी बना रही है। अब क्रिकेट के मैदान में जब 20 ओवर का या 50 ओवर का मैच होता है तो स्पिनर्स लाए जाते हैं, फिर फास्ट बॉलर लाए जाते हैं, या पहले फास्ट बॉलर से आप बॉलिंग कराते हैं और उसके बाद आखिरी के ओवर्स के लिए फास्ट बॉलर बचा के रखते हैं। ऐसा नहीं है कि शुरू के ओवर में उनकी पिटाई हो गई इसी के लिए लास्ट ओवर में देना है। स्ट्रैटेजी बनाई जाती है, बैटिंग में भी स्ट्रैटेजी बनाते हैं, हार्ड हिटर को पहले कब उतारना है, बाद में कब उतारना है, रणनीति है।
तो रणनीति अभी बन रही है, मुकम्मल शक्ल क्या अभी मुद्दों ने अख्तियार नहीं की है, या वोटर ने मन बना लिया है वो खामोश है, करंट नहीं दिख रहा, कोई अंडर करंट है? यही तो सवाल है जिससे सांसें भी अटकी हुई हैं राजनीतिक दलों की, तभी तो वो मुद्दे भी बदल रहे हैं। लेकिन क्या जनता जनार्दन आपने अपना मन बना लिया है? कुछ तस्वीर और साफ हो जाएगी कल शाम इस वक्त तक।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।